Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज हम सीखने जा रहे हैं PRESENT INDEFINITE TENSE का नेगेटिव सेंटेंस। अभी तक हम लोगों ने सीखा अफर्मेटिव सेंटेंस, मैं जाता हूँ, मैं खाता हूँ, वह खाता है, वह जाता है। अब हम सीखने जा रहे हैं नेगेटिव सेंटेंस, यानी मैं नहीं जाता हूँ, मैं नहीं खाता हूँ, नहीं वाला सेंटेंस सीखने जा रहे हैं PRESENT INDEFINITE TENSE का। अफर्मेटिव सेंटेंस की पहचान थी ता है, ती है, ते है। इसकी पहचान ये नहीं वाला है, कुछ नहीं, नहीं लगा देना है, नहीं ता है, नहीं ती है, जैसे मैं नहीं जाता हूँ, मैं नहीं खाता हूँ। नेगेटिव सेंटेंस का PRESENT INDEFINITE का फॉर्मूला है, सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर do does, फिर नॉट, फिर वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि अफर्मेटिव सेंटेंस में PRESENT INDEFINITE का do does नहीं था, लेकिन निगेटिव वाले में do does लगाएंगे। तो यहाँ कहाँ कहाँ do not लगेगा और कहाँ कहाँ डज not लगेगा मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आई, मैं और मुझे, वी, हम और हमें, यू, तुम और तुम्हें और आप भी होता है, और दे, वे और उन्हें, इन सब के साथ do not लगेगा, do plus not लगेगा नहीं वाले सेंटेंस में। और डज not कहाँ कहाँ लगेगा आप लोगों को बता देते हैं। ही, वह और उसे लड़का के लिए, सी, वह और उसे लड़की के लिए, कोई भी नाम, कुछ भी नाम दे सकते हैं, राहुल, अमन, अमर, और इट या इन सब के साथ डज not लगता है नहीं वाले सेंटेंस में। मतलब आई, we, you, दे के साथ do not और ही, सी, नेम, it के साथ डज not लगाएंगे नहीं वाले सेंटेंस में। तो आइए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब हम एक सेंटेंस को ले लेते हैं। नहीं वाले सेंटेंस है मैं नहीं खाता हूँ। सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे। फॉर्मूला में सबसे पहले क्या है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या होता है, मैं, तुम, ये, वो। यहाँ पर क्या है, मैं, मैं का इंग्लिश लिखेंगे आई होगा। उसके बाद क्या है, do not, does not. यहाँ पर क्या लगेगा, आई, we, you, दे के साथ क्या लगता है, do not. तो यहाँ क्या लगाएंगे, do not. आई के बाद do not लिखेंगे। उसके बाद फॉर्मूला में क्या है, वर्ब। यहाँ पर वर्ब क्या है, खाना। खाना का इंग्लिश होगा eat. I do not eat. मेरा सेंटेंस बन गया I do not eat. और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो ऑब्जेक्ट नहीं लिखेंगे। अब एक ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस देख लेते हैं।
तो मेरा सेंटेंस है, मैं आम नहीं खाता हूँ। तो फॉर्मूला को देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट क्या होता है? मैं, तुम, ये, वो। यहाँ पर क्या है? मैं। मैं का इंग्लिश क्या होगा? आई। उसके बाद क्या लिखेंगे? नहीं खाता हूँ, नहीं के लिए लिखेंगे क्या होगा? Do not, does not. यहाँ पर क्या लगेगा? आई, we, you, दे के साथ क्या लगता है? Do not. यहाँ do not लिखेंगे। उसके बाद क्या लिखेंगे? वर्ब। वर्ब क्या है? खाना। खाना का इंग्लिश क्या होता है? ईट। ईट लिखेंगे। उसके बाद क्या लिखेंगे? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या नहीं खाते हैं? आम। यहाँ आम का इंग्लिश क्या होगा? मैंगो। मेरा सेंटेंस बन गया, मैं आम नहीं खाता हूँ, I do not eat mango. एक चिन्ह आपको दिखाते हैं या सिंबल को दिखाते हैं, ये क्या है? अपोस्ट्रोफी का चिन्ह है। इसका यूज कहाँ करते हैं, आइए देखते हैं। जैसे do not में डी को लिखेंगे, ओ को लिखेंगे, एन को लिखेंगे, एन के ऊपर अपोस्ट्रोफी का चिन्ह लगाएंगे और टी को लिखेंगे, या ओ गायब हो जाता है और do not बन जाता है डोंट। वैसे ही डज not में डी ओ ई एस को लिखेंगे, उसके बाद एन लिखेंगे, उसके बाद ऊपर अपोस्ट्रोफी का चिन्ह लगाएंगे, उसके बाद टी लिखेंगे और मेरा शॉर्ट में बन जाएगा डज not. यहाँ ओ गायब हो जाता है। Do not को शॉर्ट में डोंट बोलते हैं और डज not को शॉर्ट में डजंट बोलते हैं। हम लोगों ने बनाया मैं नहीं खाता हूँ का sentence I do not eat. इसे शॉर्ट में भी बना सकते हैं I don't eat. मैं आम नहीं खाता हूँ का बनाए थे I do not eat mango. इसे शॉर्ट में बना सकते हैं I don't eat mango. Do not क्या बन गया शॉर्ट में? डोंट। एक और सेंटेंस लेते हैं, तुम नहीं जाते हो। सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे। फॉर्मूला क्या है? सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है फॉर्मूला में। सब्जेक्ट क्या है? तुम। तुम का इंग्लिश क्या होगा? यू। उसके बाद क्या लिखना है? Do not, does not. यहाँ क्या है? तुम यानी यू है, यू के साथ क्या लगता है? Do not लगता है, do not लिखेंगे। उसके बाद क्या है? वर्ब। वर्ब क्या है? जाना। जाना का इंग्लिश होगा गो। उसके बाद यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया तुम नहीं जाते हो, you do not go. इसे शॉर्ट में बना सकते हैं you don't go. अब एक ऑब्जेक्ट वाला ले लेते हैं, तुम घर नहीं जाते हो। यहाँ पर सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे। फॉर्मूला में क्या है? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या होता है? मैं, तुम, ये, वो। यहाँ क्या है? तुम। तुम का इंग्लिश होगा यू। उसके बाद क्या है फॉर्मूला में? Do not, does not. You के साथ क्या लगता है? Do not. यहाँ do not लगाएंगे। उसके बाद क्या लिखना है? वर्ब। वर्ब क्या है? जाना। जाना का इंग्लिश होगा गो। उसके बाद कहाँ नहीं जाते हैं? घर। घर का इंग्लिश क्या होगा? होम। होम जो कि ऑब्जेक्ट है। मेरा सेंटेंस बन गया तुम घर नहीं जाते हो का you do not go home. Do not को शॉर्ट में लिखते हैं तो बन जाएगा you don't go home.
और एक सेंटेंस है, हम नहीं पढ़ते हैं, तो फॉर्मूला के अनुसार बनाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट जानते हैं क्या है, हम, तुम, ये, वो। तो यहाँ क्या है, हम, हम का इंग्लिश क्या होगा, वी। आपको पता है आई वी यू दे के साथ क्या लगता है, do not. यहाँ क्या लिखेंगे, do not, we है तो do not लगाएंगे। उसके बाद फॉर्मूला में क्या है, वर्ब। वर्ब क्या है, आना जाना, खाना पीना, पढ़ना। तो यहाँ क्या है, पढ़ना। पढ़ना का इंग्लिश क्या होगा, read. We do not read. उसके बाद यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया we do not read. नहीं पढ़ते हैं का सेंटेंस बना we do not read और शॉर्ट में we don't read. और लास्ट वाला देख लेते हैं जिसके साथ do not लगता है, वे नहीं दौड़ते हैं। तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट क्या है, मैं, तुम, ये, वो। यहाँ पर क्या है, वे। वे का इंग्लिश क्या होगा, दे होगा। उसके बाद do not, does not. यहाँ क्या है, दे है, दे के साथ क्या लगता है, do not. उसके बाद वर्ब लिखेंगे, दौड़ना का इंग्लिश क्या होगा, रन। उसके बाद यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया वे नहीं दौड़ते हैं, they do not run. Short में they don't run. तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा आई वी यू दे के साथ do not लगता है। अब हम सीखने जा रहे हैं डज not कहाँ लगेगा। ही जिसका हिंदी वह होता है लड़का के लिए, सी जिसका हिंदी वह होता है लड़की के लिए, इट मतलब यह, और कोई भी नेम यानी नाम, इन सब के साथ डज not लगता है। तो एक सेंटेंस लेते हैं, वह नहीं खाता है। तो सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, वह का सब्जेक्ट होगा या खाता यानी लड़का के लिए बोला जा रहा है, ही लिखेंगे, वह का इंग्लिश ही हुआ। अब do not does not लगाना है, ही सी नेम it के साथ डज not लगता है, यहाँ डज not लिखेंगे। उसके बाद वर्ब लिखना है, खाना का इट होगा और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया वह नहीं खाता है, ही डज not eat. और डज not का शॉर्ट डजेंट होता है, शॉर्ट में लिख सकते हैं ही डजेंट ईट। अगला सेंटेंस है वह नहीं खाती है। तो सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे। फॉर्मूला क्या है, सबसे पहले सब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट क्या है, मैं, तुम, या हुआ। तो यहाँ पर क्या है, वह। वह के लिए क्या लिखेंगे, ही। लेकिन यहाँ ही नहीं लिखेंगे क्योंकि लड़का के लिए ही लिखते हैं, लड़की के लिए सी लिखते हैं। यहाँ खाती है, यहाँ पर सी लिखाएगा, सब्जेक्ट सी हुआ। उसके बाद do not does not लिखना है, तो यहाँ पर क्या लिखाएगा, ही सी नेम it के साथ डज not लगता है, डज not लिख दिए। उसके बाद वर्ब लिखना है। वर्ब क्या है, खाना। खाना के इंग्लिश क्या होगा, ईट। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया वह नहीं खाती है का सी डज not eat.
और डज not को शॉर्ट में लिख सकते हैं डजेंट, शी डजेंट ईट। मेरा अगला सेंटेंस है राम नहीं जाता है। तो फॉर्मूला देखेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है? नाम है राम, राम का राम ही लिखाएगा, राम लिख दिए। उसके बाद do not does not लगाना है। तो कोई एक नाम के लिए डज not लगाते हैं। क्या नाम है? राम। राम के साथ क्या लिखाएगा? डज not. उसके बाद क्या लिखना है? वर्ब। वर्ब क्या है? जाना। जाना के इंग्लिश होगा go. Ram does not go. और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, राम नहीं जाता है का सेंटेंस बन गया राम डज not go. एक ऑब्जेक्ट वाला ले लेते हैं, राम अंग्रेजी नहीं जानता है। तो सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे, सब्जेक्ट लिखना है फॉर्मूला के अनुसार। सब्जेक्ट क्या है? नाम है, राम का राम ही लिखाएगा। उसके बाद क्या लिखेंगे? Do not does not, नाम के साथ डज not लिखाता है, या डज not लिख देंगे। उसके बाद वर्ब लिखना है। वर्ब क्या है? जानना। जानना का इंग्लिश क्या होता है? Know. K N O W को नो पढ़ते हैं, ठीक है, नो लिख देंगे। उसके बाद क्या है? अंग्रेजी। अंग्रेजी क्या है? ऑब्जेक्ट है, वैसी को लिखेंगे इंग्लिश। तो मेरा सेंटेंस बन गया राम अंग्रेजी नहीं जानता है, Ram does not know English, और शॉर्ट में राम डजेंट नो इंग्लिश। तो दोस्तों आपको एक और बात याद रखना है कि एक नाम के साथ डज not लगता है और एक से अधिक नाम के साथ do not लगता है। जैसे राम नहीं जाता है तो फॉर्मूला देखेंगे, सब्जेक्ट लिखना है, राम का राम ही लिखाएगा। राम के साथ क्या लगता है? डज not लगा दिए। जाना का go, Ram does not go. और एक सेंटेंस लेते हैं, राम और श्याम नहीं जाता है, तो यहाँ डज not के जगह पर do not लगेगा, क्योंकि एक से अधिक नाम के साथ do not लगता है। तो सेंटेंस बनेगा Ram and Shyam do not go. फिर से समझते हैं, सीता नहीं पढ़ती है, तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, सीता नाम है, नाम का नाम ही लिखाता है, सीता लिख दिया। उसके साथ क्या लगेगा? डज not, क्योंकि एक नाम है, does not Sita does not. और वर्ब लिखना है, उसके बाद वर्ब क्या है? पढ़ना। पढ़ना का read, Sita does not read. और एक से अधिक नाम हो, सीता और गीता नहीं पढ़ती है, तो यहाँ डज not नहीं लगेगा, यहाँ क्या लगेगा? Do not लगेगा। तो Sita and Geeta do not और पढ़ना का read, Sita and Geeta do not read. तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोगों ने सीखा do not कहाँ कहाँ लगता है। आई we you they के साथ do not का प्रयोग करते हैं, नहीं जाता, नहीं खाता, नहीं वाले सेंटेंस में, नहीं और ता वाले सेंटेंस में, और ही सी नेम it के साथ डज not का प्रयोग करते हैं नहीं ता वाले सेंटेंस में। एक बार फिर से देख लेते हैं। जैसे आई we you दे के साथ do not लगता है तो मेरा सेंटेंस है मैं नहीं जाता हूँ, तो यहाँ बनेगा I do not go. तुम नहीं जाते हो, you do not go. हम नहीं जाते हैं, we do not go. और वे नहीं जाते हैं, they do not go.
और डज not का प्रयोग ही सी नेम it के लिए होता है। जैसे वह नहीं जाता है, ही डज not go, वह नहीं जाती है। यहाँ लड़की के लिए तो सी लगाएंगे, she does not go. Ram नहीं जाता है, राम डज not go. और दो नाम हो तो do not हो जाता है। राम एंड श्याम नहीं जाता है,
Ram and Shyam do not go.
तो दोस्तों आपको एक और चीज़ बता दें, do not और डोंट में क्या फ़र्क है। आपको लगेगा do not का शॉर्ट ही डोंट है, हाँ ये भी सच है। और एक चीज़ आपको बता दें, do not का प्रयोग पर करते हैं हम परमानेंट नहीं करने के लिए। जैसे गाली मत दो, ये परमानेंट नहीं देने के लिए बोलते हैं। Do not abuse, cigarette मत पियो, do not smoke. उसी तरह डोंट का प्रयोग करते हैं टेम्प्रोरी, मतलब कुछ समय के लिए। जैसे अभी मत बोलो, don't speak, अभी मत खाओ, don't eat, अभी मत जाओ, don't go. ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा फ़र्क है। Do not मतलब हमेशा के लिए परमानेंट कुछ नहीं करने के लिए बोला जाता है, और डोंट का प्रयोग अभी के लिए मतलब टेम्प्रोरी के लिए नहीं करने के लिए बोला जाता है। दोस्तों आपको एक और चीज़ फिर से बता देता हूँ, एक नाम के साथ डज not लगाते हैं, जैसे राम नहीं जाता है, राम डज not go. और बहुत सारे नाम के साथ do not लगाते हैं, जैसे राम और श्याम नहीं जाता है, Ram and Shyam do not go. उसी तरह एक नाम के साथ डज not, जैसे एक चीज़ एक गिनती में हो, जैसे गाय, गाय नहीं खाती है, the cow does not eat. और अगर गिनती एक से ज़्यादा हो, जैसे गाय के जगह गायें रहे, गाय नहीं खाती है, तो यहाँ do not लगाएंगे। जैसे गाय नहीं खाती है, the cows do not eat. तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में PRESENT INDEFINITE TENSE का इंटरोगेटिव सेंटेंस बताने वाला हूँ, प्रश्न वाले क्या वाले। तो तब तक के लिए बाय।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।